Hi everyone, welcome to Electrical Wings. मैं हूं आपका दोस्त हरेश और आज के सेशन में हम सीखने वाले हैं MCB यानी कि Miniature Circuit Breaker का Practical Demonstration. तो यहाँ पे MCB को मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ पे आप MCB का क्रॉस सेक्शनल व्यू देख सकते हैं। सो इस MCB का रेटिंग कितना है वो हम देख लेते हैं। सो इस MCB का रेटिंग है C1, यानी कि C इंडिकेट करता है इसका ट्रिप क्लास कौन सा है एंड टाइप कौन सा है। सो 1 इंडिकेट करता है इसका रेटेड करंट कितना है। सो 1 एम्पियर इस MCB का रेटेड करंट है। 240 volt AC as well as 415 volt AC में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। 10 किलो एम्पियर इस MCB का ब्रेकिंग कैपेसिटी है एंड 3 जो लिखा हुआ है वो इंडिकेट करता है कि इसका एनर्जी लिमिटिंग क्लास कौन सा है। सो, इन सारी टेक्निकल इंफॉर्मेशन के बारे में हम प्रीवियस सेशन में कवर कर चुके हैं, डिस्कशन कर चुके हैं। सो, उसका लिंक आपको टॉप राइट कॉर्नर पे मिल रहा होगा, सो, आप जाके रिफर कर सकते हैं। सो, यहाँ पे इस MCB के अंदर कौन से कौन से इंपॉर्टेंट पार्ट्स आते हैं उसके बारे में हम डिस्कशन करने वाले हैं। सो, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये MCB का मैग्नेटिक कॉइल है जिसका इस्तेमाल SHORT CIRCUIT प्रोटेक्शन के लिए किया जाता है। सेकंड इंपॉर्टेंट पार्ट है ये वाला जिसको कहते हैं बायमेटालिक स्ट्रिप। सो इसका इस्तेमाल Overload प्रोटेक्शन के लिए किया जाता है। एंड थर्ड इंपॉर्टेंट पार्ट है ये वाला, इसको कहते हैं आर्क चूट्स। सो इसका इस्तेमाल किया जाता है आर्क को हाई रेजिस्टेंस पाथ प्रोवाइड करने के लिए एंड आर्क को एक्सटिंग्विश करने के लिए। सो, अभी ये MCB ऑन पोजीशन में है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये MCB का डायनेमिक कॉन्टैक्ट है एंड ये फिक्स कॉन्टैक्ट है। सो, अभी ये MCB ऑन पोजीशन में है। ये ऑपरेटिंग लीवर है जो कि अपर साइड में है। सो, ये दोनों कॉन्टैक्ट अभी क्लोज हैं। ओके, सो सर्किट हमारा क्लोज कंडीशन में है। ओके, अभी जब MCB को ऑन करते हैं देन करंट का फ्लो किस तरह से होगा। सो, ये MCB का इनकमिंग कॉन्टैक्ट है एंड ये आउटगोइंग कॉन्टैक्ट है। सो, यहाँ से करंट फ्लो होना स्टार्ट होगा। सो, यहाँ से इस तरह से होते हुए मैग्नेटिक कॉइल के अंदर जाएगा एंड मैग्नेटिक कॉइल से होते हुए यहाँ पे आएगा एंड यहाँ से होके वो डायरेक्टली बायमेटालिक स्ट्रिप में जाएगा। एंड बायमेटालिक स्ट्रिप जो है वो हमारा ये जो डायनेमिक कॉन्टैक्ट है उसके साथ कनेक्टेड रहेगा। एंड MCB अभी ऑन है, देन हमारा डायनेमिक एंड फिक्स कॉन्टैक्ट एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है। ओके, सो यहाँ से लेके फिक्स कॉन्टैक्ट जो है वो हमारा आउटगोइंग टर्मिनल के साथ कनेक्टेड रहेगा। सो इस तरह से करंट का फ्लो MCB के अंदर होता है। अभी इस MCB के अंदर दो प्रोटेक्शन रहते हैं, overload as well as short circuit. Okay, so overload condition में क्या होगा कि हमारा बायमेटालिक स्ट्रिप है जो आपको दिखने में कुछ इस टाइप का रहता है। सो इसके अंदर दो डिफरेंट मेटल का इस्तेमाल किया जाता है, steel as well as copper. So जब भी MCB के अंदर से करंट बढ़ता जाएगा यानी कि MCB Overload होता जाएगा, तब क्या होगा कि बायमेटालिक होने की वजह से जब टेम्परेचर बढ़ेगा then thermal expansion होगा मेटल्स का। सो उसकी वजह से क्या होता है कि हमारा जो बायमेटालिक स्ट्रिप है वो बेंड कर जाता है। ओके, सो अभी इस पोजीशन में जैसे हमारा MCB अभी ऑन है एंड ये जो बायमेटालिक स्ट्रिप है सो यहाँ एंड पे वो अप साइड में बेंड हो जाएगा। सो जब भी MCB बेंड होगा then ये जो हमारा ट्रिप Mechanism है वो ऑपरेट कर जाएगा एंड सर्किट को ओपन कर देगा। Then यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा कि जैसे ही बायोमेटेलिक स्ट्रिप जो है वो अपर साइड में बेंड होगा, सो ये जो हमारा लैच है वो ऑपरेट हो चुका है। ओके, एंड हमारे ये दोनों कॉन्टैक्ट ओपन हो चुके हैं। So one more time, so मैंने इस MCB को फिर से ऑन कर लिया है। जब भी बायोमेटेलिक स्ट्रिप जो है वो अपर साइड से बेंड होगा, ये जो लैच है वो ऑपरेट कर जाएगा। ओके, एंड ब्रेकर ओपन हो जाएगा। सो इस तरह से Overload कंडीशन में MCB ऑपरेट होता है। अभी SHORT CIRCUIT पोजीशन में, SHORT CIRCUIT कंडीशन में क्या होगा, सो ये जो मैग्नेटिक कॉइल है उसके सराउंडिंग में high amount of magnetic field generate होगा जब SHORT CIRCUIT कंडीशन रहेगा तब। सो SHORT CIRCUIT के लिए ये जो मैग्नेटिक कॉइल है उसके ऊपर ये प्लंजर है, यानी कि ये Mechanism है। ओके, सो जब भी high amount of magnetic field generate होगा, ओके, सो ये जो प्लंजर है ये इस कॉइल के साथ अटैच हो जाएगा, यानी कि अट्रैक्ट हो जाएगा। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही मैं इस प्लंजर को इस, इसके साथ अटैच करता हूँ, हमारा ये जो कॉन्टैक्ट है वो ओपन हो जाना चाहिए। सो ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दोनों कॉन्टैक्ट ओपन हो चुके हैं। Okay, one more time. Okay, so short circuit condition में यहाँ पे जैसे ही इस Mechanism को इस अट्रैक्ट करता हूँ सर्किट ओपन हो जाता है। सो SHORT CIRCUIT कंडीशन जो है उसके अंदर ऑपरेशन वो जो होता है वो काफ़ी इंस्टेंटेनियस होता है, क्योंकि उसके अंदर high amount of current pass करता है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं short circuit and overload condition में ऑपरेट कैसे करता है। अभी जब ये दोनों कॉन्टैक्ट ओपन होंगे तो इन दोनों कॉन्टैक्ट के बीच में आर्क जनरेट होगा। सो ये आर्क जो जनरेट होगा वो इसमें इस तरह से रन करेगा। सो ये जो आर्क चूट है वो आर्क को हाई रेजिस्टेंस पाथ प्रोवाइड करता है एंड दो एंड उसकी वजह से आर्क एक्सटिंग्विश हो जाता है। सो, इस तरह से MCB जो है वो ऑपरेट करता है। अभी वन मोर थिंग, इस MCB के अंदर ट्रिप Mechanism क्या होता है। सो, मैंने MCB को ऐसे ऑन पोजीशन पे पकड़ के रखा है एंड अगर फॉल्ट परसिस्ट है एंड मैं अगर MCB को ऑन पोजीशन पे ऐसे ही पकड़ के रख रहा हूँ, then क्या होना चाहिए कि MCB इंटरनली ओपन हो जाना चाहिए irrespective of on position. Okay, so यहाँ पे मैंने MCB को ऑन ही रखा है एंड अगर ये फॉल्ट परसिस्ट है then क्या होगा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं यह MCB को मैंने ऑन करके रखा हुआ है, फिर भी अंदर से जो कॉन्टेक्ट है वो ओपन हो चुके हैं। सो, इसको कहते हैं trip mechanism, trip free mechanism. So अगर आप इंटेंशनली MCB को ऑन रखते हैं फॉल्टी कंडीशन में, देन इंटरनली दोनों कॉन्टेक्ट ओपन हो जाने चाहिए। सो, इसको कहते हैं trip free mechanism. Okay, so MCB इस तरह से काम करता है, इसका operating Mechanism है। सो आई होप आपको सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है देन आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So that's for today guys, I hope you learn something new. Thank you.